नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों को पितृपक्ष की शांति एवं पितृपक्ष के दोष को दूर करने के लिए दिव्य प्रयोग बताने जा रहा हूं। इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाने जा रहा हूं। मित्रों, जैसा कि आप सभी को पता है, आज अमावस्या है और दोस्तों इस दिन पितृ दोषों से मुक्ति के लिए, जी हाँ दोस्तों, सर्व पितृ अमावस्या पर आप यह उपाय कर लें, आपके सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, आपको सारे दुख दर्द से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूं पितृ दोषों से कैसे मुक्ति पाएं तथा पितरों की शांति कैसे करें, क्योंकि आज का दिन अंतिम दिन है दोस्तों। आज 25 तारीख है, ठीक है दोस्तों, और आज के दिन अगर आप रात के 12 बजे से पहले पहले ये सारे उपाय कर लेते हैं तो दोस्तों आपके लिए सोने पे सुहागा है। और तो और आज के दिन दोस्तों जो हमारे पितृ देवता हैं वो लोग धरती लोक छोड़ करके चले जाएंगे अपने लोक में। तो दोस्तों यदि आप इस उपाय को कर लेते हैं तो दोस्तों आप निश्चित ही जो है अपने पितरों को जो है खुश कर सकते हैं तथा पितृदोष को दूर कर सकते हैं तथा अपने सारे दुख दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। जो मैं उपाय बताने जा रहा हूं, तो इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आने वाला। आज पितरों का अंतिम दिन है इस धरती पर, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यदि आपके घर में बहुत ज्यादा संकट रहता, बहुत बहुत ज्यादा परेशानी होती है, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपके पितृ देवता नाराज होते हैं। पितृ की वजह से हमें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। एक बात और दोस्तों, आपने देखा होगा कि जो श्राद्ध का जो समय था वो चलता आ रहा है, लेकिन जिन लोगों ने इन 15 दिनों में श्राद्ध के लिए कुछ नहीं कर पाए, तो दोस्तों वो लोग आज के अंतिम दिन यानी इस अमावस्या को यदि वो उपाय कर लेते हैं रात को 12 बजे से पहले पहले, तो दोस्तों निश्चित ही उनकी, उनके जो पूर्वजों की जो आत्मा है वो तृप्त हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, आज सुबह से रात को 12 बजे से, जी हाँ दोस्तों, आज सुबह से रात को 12 बजे तक यह योग है, आप कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए हम बताते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कई तरह के दोष होते हैं जिनकी वजह से जीवन में परेशानियां आने लगती है। उन्हीं दोषों में से एक है पितृदोष। पितृदोष की वजह से कई तरह की परेशानियां होने लगती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कई तरह के दोष होते हैं जिनकी वजह से जीवन में परेशानियां आने लगती हैं। उन्हीं दोषों में से एक है पितृदोष। पितृदोष की वजह से कई तरह की परेशानियां होने लगती हैं। अश्विनी माह में पड़ने वाली अमावस्या को दोस्तों सर्वपितृ अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो आज 25 तारीख को जो अमावस्या है इसको दोस्तों सर्वपितृ अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि आज का दिन जो हमारे जो पूर्वज हैं, जो पितृ हैं, उनके लिए अंतिम दिन होता है इस धरती पर, और वो फिर दोस्तों इसके बाद वो इस लोक को छोड़ देते हैं। इस साल यानी दोस्तों अभी जो आज दोस्तों 25 तारीख है, रविवार को सर्व पितृ अमावस्या पड़ रही है, यानी आज के दिन, ठीक है। तो दोस्तों आज आप जो है सुबह सुबह 10 बजे से या सुबह 9 बजे से या सुबह 7 बजे से लेकर के रात को 12 बजे, रात को 12 बजे से पहले पहले यह उपाय कर लीजिए। आपके जीवन में सुख समृद्धि आएंगी, आपके पितृ पक्ष जो है शांत हो जाएंगे, पितृ दोष दूर हो जाएंगे और दोस्तों आपके जो पितृ देवता है उनको मोक्ष प्राप्त होगा। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी जो चीज है आपके पितरों को मोक्ष प्राप्त होगा। और मोक्ष कैसे प्राप्त होगा वो सारी विधि है, लेकिन आपको ये चीजें रात को 12 बजे से पहले पहले करनी है। इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्तों, और शुद्धता के साथ करिएगा, ठीक है। पितृ पक्ष में जी हाँ दोस्तों 15 दिनों तक पितरों को जल, श्राद्ध और तर्पण देकर संतुष्ट किया जाता है, ठीक है। जिस पितर की, जी हाँ दोस्तों, जिस पितर की मृत्यु की तिथि ज्ञात नहीं होती, यानी कि यदि हमें कई बार जो हमारे परिजन जो खत्म हो जाते हैं, जिनकी मृत्यु हो जाती है, स्वर्गवासी हो जाते हैं, तो कई बार हमें उनकी तिथि नहीं पता होती है, ठीक है दोस्तों, तो पता नहीं होती है तो हम उन पितरों को अश्वनी मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या, जिसे हम पितृ विसर्जन के नाम से जाना जाता है, के दिन तर्पण और श्राद्ध देकर उनको विदा किया जाता है। अमावस्या के दिन पितृ संबंधी कार्य करने की परंपरा है। इस दिन पितृ संबंधित कार्य करने से pitro ko moksh की प्राप्ति होती है और पितृ दोष से मुक्ति मिल जाती है और इन, इन सब के बाद आपके सारे दुख दर्द दूर हो जाते हैं, आपके घर में सुख समृद्धि आने लग जाती है। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार कुंडली में दूसरे, चौथे, पांचवें, सातवें, नौवें और दसवें भाव में सूर्य राहु या सूर्य शनि की युति बनने पर पितृदोष लग जाता है। सूर्य के तुला, जी हाँ दोस्तों, सूर्य के तुला राशि में रहने पर या राहु या शनि के साथ युति होने पर पितृदोष का प्रभाव बढ़ जाता है। इसके साथ ही लग्नेश का छठे, आठवें, बारहवें भाव में होने और लगन में राहु के होने पर भी पितृदोष लगता है। पितृदोष की वजह से व्यक्ति का जीवन परेशानियों से भर जाता है और इस दोष से मुक्ति के लिए अमावस्या के दिन यानी pitra amavasya के दिन यानी आज के दिन पितृ संबंधी कार्य करने चाहिए। पितरों का स्मरण कर पिंड दान करना चाहिए और अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांगनी चाहिए। गाय को भोजन कराएं, इस दिन गाय को भोजन अवश्य कराएं। इस बात का ध्यान रखें कि आपको गाय को सात्विक भोजन ही करवाना है। ध्यान रखिएगा, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गाय को भोजन कराने से पितृ दोष दूर हो जाते हैं। और दोस्तों जो पितृ देवता होते हैं वो आपका जीवन धन धान से परिपूर्ण कर देते हैं। दोस्तों पितृ दोषों से आपको सदा सदा के लिए मुक्ति मिल जाएगी, क्योंकि दोस्तों सर्वपितृ अमावस्या का जो आज का जो दिन है वास्तव में बहुत उत्तम दिन है। यदि आप, यदि आप इन इन सब बातों का ध्यान रखते हैं तो जरूर आप जो है मित्रों पितृ दोषों से मुक्ति पा सकते हैं। दोस्तों ये वो बातें हैं जो आपको दोस्तों आपको और आपके पितरों के लिए बहुत उत्तम साबित होंगी। दोस्तों आज पितृ पक्ष का अंतिम दिन है। पितृ पक्ष में पितरों का पूजन और तर्पण किया जाता है। मान्यता है कि पितृ पक्ष में श्राद्ध कर्म से पितृ प्रसन्न होते हैं और परिवार को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। कहा जाता है कि पितृ पक्ष के दौरान सभी पितृ पृथ्वी लोक पर वास करते हैं और इस साल 10 सितंबर से यह चीज पितृपक्ष की शुरुआत हुई थी और जिसका समापन 25 सितंबर को है, यानी आज है। अश्वनी माह की अमावस्या तिथि को पितृपक्ष का समापन होता है, जिसे सर्व पितृ अमावस्या कहा जाता है। आज यानी 25 सितंबर को सर्व पितृ अमावस्या है। पितृपक्ष के दिनों में लोग कई विशेष उपाय करके अपने पूर्वजों को प्रसन्न करते हैं, जिससे उनके घर में पितृ दोष ना हो और सुख समृद्धि बनी रहे। लेकिन यदि आप किसी कारण इस दौरान तर्पण या पितृ शांति के उपाय नहीं कर पाए हैं तो सर्वपितृ अमावस्या के दिन कुछ उपाय कर सकते हैं। चलिए जानते हैं सर्वपितृ अमावस्या से जुड़े कुछ विशेष उपाय के बारे में। तो सुन लीजिए, इन उपायों को भी सुन लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको मैं कई उपाय बताने जा रहा हूं। लेकिन इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही जानकारी लाते रहते हैं जो आपके ज्ञान में वृद्धि करती है, जिससे आपका कल्याण हो। और वीडियो को भी लाइक कर लीजिए। दोस्तों चलिए हम आपको इन उपायों के बारे में बताते हैं। पीपल के पेड़ की पूजा। जी हाँ दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र की माने तो सर्वपितृ अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की पूजा का विशेष महत्व होता है। ऐसे में इस दिन सुबह जल्दी उठकर पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जलाएं। यदि आप सुबह नहीं कर सकते तो शाम को, यानी शाम को दोस्तों आप शाम को या रात को दीपक पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जरूर जलाएं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप चौमुखा दिया जलाते हैं तो और भी अच्छी बात है। यदि आप चौमुखा दिया नहीं जलाना चाहते तो एक मुखी दिया भी जला सकते हैं। इससे पितृ देवता प्रसन्न होकर आपको आशीर्वाद देते हैं। यह दोस्तों बहुत ही उत्तम है। आप इस उपाय को करिए, आपका जीवन कल्याणमय होगा और आपके पितरों को जो है दोस्तों मोक्ष प्राप्त होगा। और जो पितृ आपको परेशान कर रहे हैं, जिन पितरों की वजह से आपके जीवन में परेशानियां आ रही हैं, वो सभी समाप्त हो जाएंगी और आपका जीवन दोस्तों खुशहाली से भर जाएगा। बहुत सारे लोग जो है दोस्तों पितृ दोषों पर विश्वास नहीं करते, लेकिन फिर भी दोस्तों वो सालों साल परेशान रहते हैं। इसका यही एक कारण है। दोस्तों कई लोग, जी हाँ दोस्तों, कई लोग जो है दोस्तों इन उपायों को करते हैं और लाभ लेते हैं, और आप भी करिए। कई लोग ही क्यों दोस्तों, करोड़ों अरबों लोग जो है इस उपाय को करते हैं, आप भी करिए। और एक बात और मित्रों बताना चाहूंगा कि कि पीपल के पेड़ को रविवार को छुआ नहीं जाता, ठीक है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि आज अमावस्या भी है और आज रविवार भी है, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि, कि मित्रों पीपल देवता को आपको प्रणाम करना है और श्रद्धा के साथ इस उपाय को करना जो मैंने बताया है, ठीक है। लेकिन आप उसे छू सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन रात के समय, शाम के समय पीपल को ना छुएं, उसे दूर से ही प्रणाम कर लीजिए, ठीक है मित्रों। इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। आप उसे, उसे आप छू तो सकते हैं, लेकिन शाम के समय जो पेड़ पौधे होते हैं वो सो जाते हैं, इस चीज का विशेष ध्यान रखिए, ठीक है। अब बात करते हैं तर्पण करना। तो दोस्तों जो, जो अगला, जो हमारा अगला पड़ाव है वो है तर्पण करना। पितृपक्ष के दौरान यदि आप पितरों को तर्पण नहीं दे पाए तो सर्व पितृ अमावस्या के दिन तर्पण कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बाकी टाइम पर जो पंद्रह दिन में जो दोस्तों जो तर्पण का कार्य होता है पितृपक्ष में वो नहीं कर पाए हैं तो दोस्तों आप जो है सर्व पितृ अमावस्या के दिन तर्पण कर सकते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इससे पितृ प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं, जिससे आपका जीवन खुशहालमय हो जाता है। और दोस्तों दान करने से भी पुण्य की प्राप्ति होती है। सर्व पितृ अमावस्या पर यदि आप, आप, यदि आप दान, दान करते हैं, जी हाँ दोस्तों, बेहद शुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इस दिन दान करने से पुण्य की प्राप्ति होती है। जी हाँ दोस्तों, सबसे बड़ी दौलत, दुनिया का सबसे बड़ा अनमोल खजाना है वो है दोस्तों पुण्य। रुपया, पैसा, सोना, चांदी आज है कल नहीं है, लेकिन जो दोस्तों जो सोना चांदी हीरा मोती जवाहरात से भी बढ़कर है वो होता है पुण्य। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इसी तरह चांदी का दान सबसे उत्तम माना जाता है। लेकिन, लेकिन कई लोग जो इतने, इतने जो है पैसे वाले नहीं होते, इतने समृद्ध नहीं होते ताकि वो, वो जो है चांदी का दान दे सके। तो दोस्तों ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए कि, कि रोटी कपड़ा इसका दान दें, और जिस जो बेचारा गरीब हो, जो टूटी फूटी चप्पलें पहन रहो पहने हो या फटे कपड़े पहने हो, तो दोस्तों उसको जो है नए कपड़े दें, नए जूते दें, ठीक है, उसे अनाज खिलाएं, ठीक है दोस्तों। और जो, और साथ में दोस्तों एक बात और, जो व्यक्ति जो, जो भीख मांगता है दोस्तों, जो अपंग है, तो दोस्तों उसकी भी सहायता करें, ठीक है दोस्तों, इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। लेकिन यहां पर आपको दान उसको ही देना है जो दान के योग्य हो, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा। इससे भी आपके पितृ देवता संतुष्ट होंगे। लेकिन पापी को दान ना दें, नहीं तो इससे पितृ देवता और आपके नाराज होंगे, ठीक है। अब अगला आता है कि हम भोजन किसको कराएं। तो दोस्तों गरीब ब्राह्मण को भोजन कराइए। देखिए यहाँ पर जो है बात आ जाती है ब्राह्मणों को भोजन कराना, लेकिन यहाँ पर हमें उन ब्राह्मणों को भोजन करवाना है जो विद्वान है। ब्राह्मण का अर्थ क्या होता है? जिसने ब्रह्मा को प्राप्त कर लिया है। हिंदुओं में चार वर्ण हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, वो भी कर्मों के अनुसार वेदों में कहा गया है। जी हाँ दोस्तों, वेदों में कहा गया है कि कोई भी, कोई भी वर्ण किसी भी वर्ण में जा सकता है। जैसे महाराज परशुराम, भगवान परशुराम ने जो है ब्राह्मण वर्ण त्याग करके क्षत्रिय वर्ण धारण करके कुछ क्षत्रिय पापियों का नाश किया था, पापियों का नाश किया था, संपूर्ण क्षत्रियों का नाश नहीं किया था। इस चीज का ध्यान रखिएगा, ठीक है दोस्तों। ये बहुत सारी चीजें हमारे समाज में गलत प्रचलित हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर आपको क्या करना है, जो विद्वान है, जो पंडित है, जी हाँ दोस्तों, जिसको जिस मतलब सही पंडित को भोजन करवाइएगा, ठीक है। यदि तो उसको हम हम आपको बताते हैं, यदि वो जाति से पंडित है लेकिन उसको पंडिताई का ज्ञान नहीं है तो दोस्तों वो पंडित नहीं है। लेकिन यदि वो जाति से तो पंडित है लेकिन कर्म से भी पंडित है तो दोस्तों समझ जाइए वो वो एक पंडित है, उसको आप भोजन कराइए। लेकिन जाति से पंडित होते हुए भी उसके पास पंडिताई का ज्ञान नहीं है तो दोस्तों उसको भोजन करा के कोई फायदा नहीं, इस चीज का भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहली बात, आपको ब्राह्मण को भोजन करवाना, गरीब ब्राह्मण को भोजन करवाना है या किसी भी गरीब व्यक्ति को भोजन करवाइए, ठीक है। कन्याओं को भोज करवाइए और पशु पक्षियों को जो है भोजन दीजिए, चींटियों को भोजन दीजिए, जैसे कि आटा वाटा चींटियों को डालिए और मछलियों को आटा की गोली खिलाइए, अनाज खिलाइए, ठीक है दोस्तों। और अन्य पक्षियों को भी इसी तरह से जो है दान करिए, अनाज वगैरह खिलाइए, ठीक है मित्रों। और साथ ही साथ दोस्तों इस दिन जो है पेड़ पौधे भी लगाइए, बहुत उत्तम है। और ये ऐसा करने से दोस्तों आपके जीवन में खुशहाली आएगी। दोस्तों एक बात और, यहाँ पर जो है क्या कहा गया है कि जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर जो है आपको जो है विशेष ध्यान रखना है कि किसी गलत गलत इंसान को जो है दान मत दीजिएगा, ठीक है। और सर्वपितृ अमावस्या पर पूर्वजों के नाम से भोजन भोजन निकालें और किसी खुले स्थान या घर की छत में रख दें। इसके अलावा सर्वपितृ अमावस्या के दिन जो है अच्छे ब्राह्मण को घर में बुलाकर भोजन कराएं, उन्हें वस्त्र और दक्षिणा देते हुए सम्मान पूर्वक विदा करें, ठीक है दोस्तों। इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। लेकिन जो सच्चा जो सच्चा ब्राह्मण हो उस सच्चे ब्राह्मण का अपमान मत करिएगा, ठीक है मित्रों, नहीं तो बहुत ज्यादा हमें क्षति हो सकती है। इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि दोस्तों पितरों का बहुत महत्व होता है, ठीक है दोस्तों, जो आपके आपके जीवन में बहुत बड़ा प्रभाव डालता है। जो मैंने ये सारे उपाय बताए हैं, यदि आप इनको कर लेते हैं मित्रों, आप निश्चित ही दोस्तों इन सभी सभी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं पितृ देवताओं को। जी हाँ दोस्तों, पितृ देवताओं के कुछ मुक्ति मंत्र। हमारे धार्मिक कारणों की पूर्णता बगैर मंत्र के नहीं होती है। श्राद्ध में भी इनका विशेष महत्व है। इसी इसी तरह सूक्त कई हैं। दो सूक्तों का उल्लेख पर्याप्त होगा। पहला पुरुष सूक्त तथा दूसरा है पितृ सूक्त। इनके उपलब्ध न होने पर निम्नलिखित मंत्रों से श्राद्ध की जो है कर्म पूर्णता हो सकती है। दोस्तों आज के दिन, आज जो अमावस्या, आज के दिन आपको क्या करना, जब ये चीजें कर लेंगे तो आप दोस्तों एक इक्कीस बार मंत्र पढ़ना है। पहला मंत्र है ओम कुल देवताय नमः, इक्कीस बार पढ़ना है। और दूसरा मंत्र है ओम कुल देव्याय नमः, ये भी इक्कीस बार पढ़ना है। तीसरा मंत्र है ओम नांग देवताय नमः, ये भी इक्कीस बार पढ़ना है। अब दोस्तों चौथा मंत्र आता है ओम पितृ देवताय नमः, ये एक सौ आठ बार पढ़ना है, ठीक है। और फिर दोस्तों जो पांचवा मंत्र है वो है मित्रों ओम पितृगणाय विद्महे जगत धारणे धीमहि तन्नो पितरो प्रचोदयात। इसको दोस्तों आपको एक लाख बार जाप करना चाहिए। यदि आप एक लाख बार जाप नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों आप दोस्तों इसको भी एक सौ आठ बार जाप कर सकते हैं आज के दिन, क्योंकि आज दोस्तों आज पितृ अमावस्या है।
इस दिन दोस्तों करने से दोस्तों यदि आप कम भी करते हैं तो दोस्तों आपको पूरे साल का लाभ मिल जाएगा और आपके पितरों का जीवन भी धन्य हो जाएगा। तो दोस्तों इस इन सब बातों को ध्यान में रखिए, इनका प्रयोग कर पितरों को प्रसन्न किया जा सकता है। और और ब्राह्मण भोजन के लिए ब्राह्मण को बैठा करके पैर धोएं तथा भोजन करें, ठीक है। जिसको वेदों का ज्ञान हो, रामायण गीता का ज्ञान हो, अन्य शास्त्रों का ज्ञान हो, वही ब्राह्मण है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिसको कुछ ज्ञान नहीं है वो ब्राह्मण नहीं है, ठीक है। इस चीज का विशेष ध्यान रखिएगा। संकल्प पहले लें तथा ब्राह्मण को भोजन करवाकर दक्षिणा दें और वस्त्र आदि दें, ठीक है। और प्लस में दोस्तों यदि शक्ति सामर्थ्य हो तो गौ भूमि दान दे, यानी कि आप गाय का भी दान कर सकते, भूमि दान कर सकते, ना हो तो भूमि गौ के लिए द्रव्य दें, यानी उनके लिए जो है द्रव्य दें दोस्तों। और इनका भी संकल्प होता है। साथ में दोस्तों आप जो गरीब जो लोग हैं उनके लिए भी कुछ करें, जिनके पास घर नहीं है। अगर आपके पास योग्यता है तो आप उनको घर दीजिए, अगर उनको खाना खिलाइए, उन, उनके लिए खाने खाना और पानी का इंतजाम कीजिए। और तो और दोस्तों उनके लिए जो हो सके सहायता करिए, कपड़े दीजिए, मिठाइयां बांटिए, ठीक है दोस्तों, भंडारे करवाइए, या फिर दोस्तों एक ऐसी व्यवस्था कराइए जैसे मंदिरों में चलता है कि 24 घंटों भंडारा होता है, ऐसे कई बड़े बड़े मंदिर हैं, तो, तो दोस्तों ऐसी कोई व्यवस्था करवाइए, इससे बड़ा पुण्य कोई नहीं है। और सभी जीवों को भी जैसे पशु पक्षी हो गए, ठीक है मित्रों, इन, इनके ऊपर भी दया कृपा अपनी रखिए, इनके लिए भी दान करिए, इससे भी आपका कल्याण होगा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही रहस्यमय जानकारी पाने के लिए आप सभी हमसे दोस्तों जो है जुड़े रहें। ऐसी ही रहस्यमय जानकारी पाने के लिए उम्मीद करता हूं यह जानकारी पसंद आएगी। धन्यवाद।